जैसरी राम दोस्तों मेरा नाम हनिया और मैं आर्टीस्ट हूँ आज है हमारे व्लोग का 23 वा दिन हमने शुर्वात की अपने सुबेरे की पौदे को पानी दे कर जो कि कुछी सालों बाद पेड़ बन जाएगा तो कुछी सतरीके से हमने अपने पेड़ को पानी दिया और दोस्तों यहां मूड़ गया था जिससे हमने सीधा किया और हो जाता है दोस्तों सलपाहार का बग कभी भी सुबे जल्दी दोस्तों सलपाहार कर लेना चीए तो आज हमने बाहर पुड़ी और सब्जी खाया है जो की लगबग हमें 10 रुपए प्लेट पड़ा दोस्तो और हमने दोस्तो चाय पुड़ी भी खाये लिए क्योंकि यहां पे चाय भी बेहादी स्वादिश्ट वाली मिलती है बहुत दिन हो चुके होते हैं दोस्तो अंगूर खाये हुए और मैं देखता हूं कि ठेले से अंगूर ही जा रहा होता है तो मैं इसे ले लेता हूँ जो की लगबग मुझे 100 रुपए किलो पड़ता है दोस्तों उसे मैं लेता हूँ आधा किलो और उस पे मैंने 10 रुपए भी कम करा लिये तो कुछ इस तरीके से दोस्तों मैं अंगुर खाते खाते पहुच जाता हूँ अपने एक दोस्त के पास आज उसका होता है बर्थडे तो बहाँ बर्थडे की दिन दोस्तों मुझे खिलाता है सबसे पहले दो मिठाई सॉफ्ट वाला रसगुला वायट वाला जो की बहाँ टेश्टी होता है उसके बाद हम पहुच जाते एक नॉन विच शॉप है दोस्तों केलाश नगर में अनुराग नॉन विच सेंटर तो इस जगह पे हम दोस्तों खाते हैं चिकन फ्राइड राइस जो की बहाँ कलाकन दोस्तों और कुछ इस तरीके से हो जाता है दोस्तों साम और साम को दोस्तों ठंड के मौसम में अगर लकडी चला कर आपने आग नहीं से का तो फिर क्या ही मज़ा लिये ठंडी का और आनंद लिये दोस्तों तो कुछ इस तरीके से हमने बहुत सा आनंद लिया आग का दोस्तो और पता ही नहीं चलता कव हो जाती है रात और भूत कसके लगने लग जाती है भूग दोस्तो तो हमने आज डिनर में खाया दोस्तो राइस और पालक डाल दोस्तो जो कि मेरी मां के हाथों का था और बेहती स्वादिश्ट था दोस्तो तो कुछ इस तरीके से आज का ह हमारा दिन यहीं समाप्त हुआ दोस्तों वह शुक्रिया जो आप लोगों ने अपना कीमती समय में दिया जैसरी राम जैसरी रादें